हलो दोस्तों आप देख रहे हैं आपका अपना साइटेक वीजान नियुटी भींदी चैनल मैं हूं संजे स्वागत करता हूं आप सभीका दोस्तों जैसे पिछले पी कुछ वीडियो से लागातार हम लोग बात करने हैं बजट लेप्टॉप्स के बारे में तो कफी सारे कमें लेप्टॉप अगर इस-पेसल बोला जाए तो गेमिंग लैप्टॉप गेम के लिए अगर इसपेसल कोई लेप्टॉप बनाया गया है तो उसका लूप वगईर गेम की तरह बनाया हुआ होता है और इस पेसली खासवात उसके अंदर कूलींग वगईर का धियान रखा जा तो बहुत ही high configuration और high graphic की जो जरूरत होती है वो अचलिए game के लिए ही जरूरत होती है तो इसलिए game के लिए जब कोई भी laptop या desktop बनाय जाता है तो उसको special थोड़ा model भी game की तरह रखा जाता है तो especially gaming के लिए ही आप laptop buy करें यह जरूरी नहीं है आप high configuration में अगर laptop buy करते हैं तो आपके लिए जो है editing, mixing वगएरा या फिर gaming वगएरे सब कुछ आप कर सकते हैं विल्कुल easily तो आज की इस वीडियो हम लोग ऐसे gaming laptop के बारे में बात करेंगे जो इंडिया के अंदर आज की रिक में भीक रहे है एक्शलिए gaming laptop जो है पचास साथ हजार से लेकर के लाख दो ल सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब होता ही बेल आइकॉन पर क्लिकर ना भूने जिससे क्या होगा कि हमारी हर नई वीडियो का प्रोड़ी इंफर्मेशन आपको मिलती रहेगी तो चली हम बात करते हैं यहां पर सबसे पहले हम बात करते हैं डेली स्विरोन में यह म बहुत यह बहतर ग्रेफिक में आता है लेप अपके लिए तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं इसका इसके अंदर जो सीप्यों लगा हुआ है वो आई फाइप और इसके अंदर 15.6 इंच 4GB NVIDIA GTX 1050 ग्रेफिक लगा हुआ है यह ग्रेफिक बिल्कुल वही है साइज बिल्कुल वही है इसके अंदर जो सीप्यू है i7-7700HQ 3.8 GHz इसके अंदर जो है सीप्यू थोड़ा सा एडवांस है और जो रैम है 8GB DDR4 लगा हुआ है हार्डिस्क वन टीवी और सबसे बड़ा प्लस पॉइंट यह है कि इसके अंदर 128GB SSD लगा हुआ है सीधे इसके स्पीड को बहुत जादे बुष्ट मिलेगा और ऑपरेटिंग सिस्टम इंडोस 10 होम है तो अगर अच्छा परफरमेंस चाहते हैं तो आप यह SSD वाल लेप्ट GTX 1050 के साथ में और इसका जो है CPU लगा हुआ है i7 7th generation 2.8 GHz RAM 16GB DDR4 के साथ आएगा या ध्यान रखेंगे RAM 16GB लगा हुआ है hard disk 1 TB और SSD 256GB लगा हुआ है तो एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है और अपरेटिंग सिस्टम इंडोस 10 के साथ में तो अगर आप बजट एफोर् है और 16GB RAM यह एक बहुत ही बड़ा प्लस पॉइंट है उसके बादम बात करते हैं HP के अंदर यह जो है HP Pavilion में यह पड़ेगा आपको 68,150 रुपे में जिसके अंदर 15.6 इंच डिस्पले के साथ में 4GB NVIDIA GTX 1050 ग्रेफिक लगा हुआ है एक चीज आप कॉमन देख पा रहे है जो भेतर गेमिंग के लिए लेप्टाप है उसके अंदर मैक्सिमम यह GTX 1050 ग्रेफिक काड लगा हुआ है यानि कि यह बहुत ही बहुत भेतर ग्रेफिक काड होता है और इसके अंदर जो है CPU i5-7300HQ लगा हुआ है 3.5 GHz वाला RAM जो है 8GB DDR4 लगा हुआ है 1 TV hard disk है और Windows 10 home के स सकता है जिसका प्राइस 68,150 रुपे है उसके बादन बात करते हैं HP का ही यह मॉडल जिसका प्राइस से 84,000 रुपे और इसके अंदर 15.6 इंच इसक्रीन के साथ 4GB NVIDIA GTX 1050 ग्रेफिक लगा हुआ है और CPU i7 है इसके अंदर i7 7th generation 2.8 GHz वाला RAM RGB DDR4 लगा हुआ है hard disk 1 TV और SSD 128 GB लगी हुई है और operating system Windows 10 हो है तो बहुत अच्छा speed देगा आपके लिए गेम के लिए फिर editing mixing वगरे के लिए उसके बादम बात करते हैं HP का ओमें यह मॉडल जिसका प्राइस है एक लाख रुपे क्या सपास यानि एक लाख 107 रुपे आज के लिए Amazon पे आ रहा है और सभी models क से जो है link मेरे description में डाल रखा है आप जो है वहां से और detail जानना चाहते हैं तो link पर click करके और details देख सकते हैं और buy करना चाहते हैं तो वहां से आप buy कर सकते हैं और इसका जो screen size से वो 15.6 ही है और 4GB NVIDIA GTX 1050 ग्रेफिक लगा हुआ है CPU i7 7th generation 2.8 GHz RAM इसके अंदर Solar GB DDR4 लगा हुआ है Hardisk 1 TV और SSD 1820 GB और Windows 10 Home है यह बिल्कुल special gaming के लिए बना हुआ है laptop जो look wise भी देख सकते हैं keyboard वगरा पर बिल्कुल lights वगरा होती है तो इसे आप जो है buy कर सकते हैं उसके बाद हम बात करते हैं लेनवो के अंदर जो एक simple model के अंदर आएगा जिसका प्राइस है 56,400 रूपे यह simple laptop का model है जिसका size है 15.6 4GB NVIDIA ग्रेफिक लगा हुआ है और इसके अंदर जो CPU है i5 7th generation 3.1 GHz, RAM 8GB DDR4 लगा हुआ है hardisk 1 TV और Windows 10 Home के साथ ही आएगा तो एक simple laptop है आप इसे बाइट कर सकते हैं इसके अंदर जो है आप gaming भी कर सकते हैं एरिटिंग मिक्सिंग वगरा और नर्मल वर्क के बहुत ही भेतर करेगा और उसके बादम बात करते हैं लेनवो का वाई 50 यह मॉडल जिसका प्राइस से 55,000 रुपए और इसका साइज है 15.56 इंच 4GB NVIDIA ग्रैफिक लगा हुआ है CPU i7 4710HQ यानि की 4th generation का इसके अंदर CPU मिलेगा 2.5 GHz वाला RAM 8GB DDR3 लगा हुआ है यह थोड़ा सा old configuration में आपको मिलेगा और hardisk जो है 1 TV और Windows 10 Home के साथ यह आएगा तो अगर आपको गेम वगरे खेलना है एडिनिंग मिक्सिंग वगरे करना है तो अगर आपको यह मॉडल पसंद है तो आप इसे भी बाई कर सकते हैं उसके बद लेनवो का यह मॉडल है इस एसली गेमिंग के लिए बना हुआ है और इसका प्राइस से 87,500 और विंडोस 10 होम के साथ यह आएगा यह बिल्कुल आप देख सकते हैं कीबोड में बैक लाइट्स वगरा और थोड़ा से स्पेसल गेमिंग के लिए मॉडल बना हुआ है आप इसे भी बाई कर सकते हैं उसके बादम बात करते हैं लेनमोर लेजिन के यह मॉडल जिसका प् ग्रेफिक क्राड में आता है और सीप्यों आई सेविन सब्सक्राइब सब्सक्राइब और सिर्फ एससडी के साथ आएगा दो सब्सक्राइब अपरेटिंग सिस्टम विंडोस 10 होम मिलेगा तो आप देख सकते हैं काफी बहतर मॉडल है अगर स्लिम में गेमिंग लेप चाह साथ ये मिलेगा उसके बाद एसेल में हम बात करते हैं एसन का नेट्रो ये मॉडल है जो बिल्कुल स्पेसल गेम के लिए बना हुआ है इसका प्राइस है सरसाथ हजार नौसो नबबे रुपे स्क्रीन साइज 15.6 है और 4GB NVIDIA GTX 1050 ग्रैफिक लगा हुआ है CPU i5-7300HQ 2.5 लगा हुआ है Hardisk 1 TB और SSD 128 GB विद विंडोस 10 होम के साथ आएगा यारी कि 67,990 में ये जो है बिल्कुल स्पेसल गेमिंग के लिए बहुत ही खुबसूरत बहुत ही बेस्ट लेपटप आपके लिए हो सकता है क्योंकि इसके अंदर SSD भी आ रही है और ग्रैफिक 10 50 लगा हुआ है उसके बादम बात करते हैं एशर का नेट्रों में ही ये मॉडल जिसका प्राइस है 87,990 रुपे इसक्रिन साइज 15.6 फोर जीवे एन्वीडिया ग्रैफिक के साथ में CPU i7 लगा हुआ इसके साथ में i7 एट्थ जेनरेशन CPU है 1.8 GHz SSD 256 GB लगी हुई है और वि बादम बात करते हैं एसरी स्पायर का जो एक लाग 17,600 रुपे में पड़ेगा जिसका इसक्रिन साइज है 15.56 फोर जीवे न्वीडिया जीटी एक तस पचास के साथ में यह i7 आएगा और i7 7700HQ 3.8 GHz वाला प्रोसेसर लगा हुआ है रेम सोलर जीवे डीडियर 4 लगा हु किया हुआ है मॉडल से लेकर के सब कुछ तो आप इसे बाई कर सकते हैं उसके बादम बात करते हैं आसूस के अंदर ये एक सिंपल लेप्टॉप के अंदर आएगा जिसका प्राइस है 25,350 रुपे और मॉडल इसका बिल्कुल सिंपल है स्क्रिन साइज 15.56 इंच 2GB NVIDIA ग्र रहा है तो ये भी एक काफी बहतर परफर्मिंस आपको दे सकता है मातर 65,350 रुपे में Windows 10 Home के साथ आएगा तो अगर बजट में आकर आपको चाहिए तो आप इसे भी बाई कर सकते हैं उसके बादम बात करते हैं आसूस का ही ये मॉडल जो 62,990 रुपे में आएगा यारी कि 63,000 रुपे में इसका स्क्राइज 15.6 है 4GB NVIDIA GTX 1050 ग्रैफिक के साथ में आएगा और ये जो है आई 7700HQ 3.8 GHz इसके अंदर CPU लगा हुआ है RAM जो है 8GB DDR4 हर्डिस्क 1 TB के साथ ये आएगा और Windows 10 Home तो जो पहला था यानि कि ये इसके अंदर 2GB ग्रैफिक है और इसके अंदर 4 7th generation CPU लगा हुआ है तो अगर practically देखा जाएगा तो दोनों का performance लगभग लगभग बराबर मिलेगा तो आप इन दोनों में से कोई भी buy कर सकते हैं अगर बजट में gaming के लिए आपको laptop चाहिए तो उसके बाद हम बात करते हैं असुस रोज का ये मॉडल प्राइस जिसका 81,990 रुपय है स्क्रिन साइज 15.6 के साथ में 4GB NVIDIA GTX 1050 ग्रैफिक कार्ट के साथ में ये मिल रहा है आपको CPU i7-6600HQ के साथ भी आएगा पर राइविस की RGB DDR4 लगा हुआ है हार्डिस्क 1 TV के साथ में ऑपरेटिंग सिस्टम बिंडूस 10 होम के साथ आएगा तो ये मॉडल जो है बिल्कुल गेमिंग की तरह आपको मिलेगा गेम के लिए स्पेसल मॉडल इसका डिजाइन हुआ है तो आप इसे भी बाई कर सकते हैं बॉजर्टिफ होट करते हैं तो उसके बाद मात करते हैं असुस का ये मॉडल जो बिल्कुल खास गेमिंग के लिए बना हुआ है कीबोर्ट पर RGB light के साथ ये मिलेगा इसका प्राइस है एक लाग्स 14,500 रुपे और इसके जो है 15 पर 6 इंच डिस्पले के साथ में 4GV NVIDIA GTX 10 50 ग्रेफिक के साथ मिलेगा CPU i7 7700HQ लगा हुआ 3.8 GHz वाला RAM 16GB है 16GB RAM DDR4 के साथ में 1TP Firecuda आप ध्यान देंगे Firecuda वाली hardisk लगे हो जो बहुत ही fast hardisk भी है इसके अंदर SSD 120GB के साथ में Windows 10 Home के साथ में आएगा तो काफी specialist का जो है configuration है gaming के लिए ये model भी gaming के लिए keyboard RGB मिलेगा तो अगर आप बजट इफोर्ट कर सकते हैं तो ये laptop खास करके gaming के लिए बनाया हुआ है तो आप इसे buy कर सकते हैं तो ये थे laptop gaming के लिए special जो special gaming के लिए ही बनाये हुए हैं तो अगर आपको high-end gaming करना है या फिर बड़ी-बड़ी वीडियो अगर आप laptop से editing करना चाहते हैं तो इन में से कोई भी आप अपने budget के हिसाब से ले सकते हैं तो gaming laptop के अंदर जितना ही अच्छा budget होगा उसके अंद लगा तक इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें तो दोस्तों इस वीडियो अभी तक इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में किसी अच्छे content के साथ तब तक के लिए thank you, have a nice day, bye bye